Hello viewers, welcome back to my channel. दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। Dilli Ke Lazeez Khane में हम आपका बहुत बहुत ज़्यादा welcome करते हैं। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे dahi wali Masala Bhindi की recipe और ये हम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाएंगे। तो ये recipe हम आपके साथ शेयर करते हैं, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। दही Masala Bhindi बनाने के लिए ये हमने 250 ग्राम भिंडी ली है और इसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया था। और इसके तरह देखिए दो दो पीसेस कर लिए हैं। तो जब भी आप भिंडी को काटें तो पहले आप वॉश कर लें, भिंडी को अच्छे से धोकर साफ़ कर लें। और ये देखिए ये हमने एक प्याज ली है और इसको हमने इस तरह काट लिया है, चॉप कर लिया है। दो टमाटर की हमने प्यूरी बना ली है और ये तीन बड़े चम्मच हमने दही ली है और दो हरी मिर्च ली है, हमने इसको भी काट लिया है। और ये देखिए दोस्तों, ये इसके कुछ मसाले हैं। ये हमने वन एंड हाफ़ टी स्पून, डेढ़ चम्मच हमने ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ली है। वन टीस्पून हमने ये धनिया पाउडर लिया है। हाफ़ टी स्पून हमने हल्दी पाउडर ली है और नमक आप जायके के मुताबिक डाल दें, टेस्ट अकॉर्डिंग डाल दें। और ये हमने वन टीस्पून ज़ीरा लिया है। तो चलें अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये हम पैन ले लेंगे और पैन के अंदर हम ये मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, सरसों का तेल चार से पाँच चम्मच, और इसकी अच्छे से तेज़ी निकाल लेंगे, अच्छे से कड़का लेंगे तेल को। तो तेल देखिए हमारा अच्छे से, तेल की हमने अच्छे से तेज़ी निकाल ली है। और अब हम इसमें भिंडी डाल देंगे। भिंडी को हमें फ्राई करना है, तो पाँच से छः मिनट हम भिंडी को फ्राई करेंगे और फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। तो ये देखिए सारी भिंडी हमने डाल दी है और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे भिंडी को। तो इसे हम चला लेंगे एक बार। तो आपने फ्लेम मीडियम रखना है, ज़्यादा हाई मत कीजिएगा फ्लेम, लो टू मीडियम ही रखें फ्लेम को। और इसे अच्छे से हम पाँच से छः मिनट फ्राई कर लेंगे ऑयल के अंदर। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने ये मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल यूज़ किया है। ये देखिए ये हमारी अच्छे से भिंडी फ्राई हो गई है और अब हम इसका फ्लेम बंद कर देंगे। और अब हम ये देखिए भिंडी को निकाल लेंगे। तो भिंडी का आप कलर देख सकते हैं चेंज हो गया है और ये अच्छे से फ्राई हो गई है। चलें अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो इसी ऑयल के अंदर हम ये ज़ीरा डाल देंगे और इसे एक बार चलाएंगे। और अब हम इसके अंदर ये हरी मिर्च डाल देंगे और अब हम इसके अंदर डालेंगे प्याज। तो प्याज को हमें अच्छे से भूनना है, फ्राई करना है प्याज को हमें। इसका कलर चेंज होना चाहिए प्याज का, तो हल्का गोल्डन हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे प्याज को। तो मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे प्याज को, इसका कलर चेंज करेंगे अच्छे से, लगातार इसे चलाते रहेंगे हम। और अब हम इसके अंदर डालेंगे वन टीस्पून जिंजर और गार्लिक का पेस्ट। तो वन टीस्पून आप जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दें, ये हम आपको दिखाना भूल गए थे, लेकिन ये आपने डालना है। और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो प्याज के साथ आप इसे अच्छे से भून लीजिए। ये देखिए ये प्याज का कलर चेंज होने लगा है, आप देख सकते हैं। और जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी अच्छे से भून गया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे टोमेटो की प्यूरी। तो टमाटर को आप पेस्ट बनाकर डाल दीजिए अच्छे से।
और इसे थोड़ा सा भून लेंगे, थोड़ा सा पका लेंगे टमाटर को। तो ये देखिए, ये हमारे इसके अंदर अच्छे से बबल्स आ रहे हैं, तो ये अच्छे से पक गए हैं। और अब हम इसके अंदर ये सारे मसाले ऐड करेंगे। तो सारे मसाले इसके अंदर डाल दीजिए। बहुत ज़्यादा मसालों का हमने इसमें इस्तेमाल नहीं किया है। घर में जो मौजूद होते हैं मसाले उसी में हम ये Masala Bhindi बनाएंगे आपके लिए दही वाली। तो मसाले को थोड़ा भून लेंगे और फ्लेम हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। तो ये देखिए, ये हमारे मसाले अच्छे से भून रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो ये हमारी ढाबा स्टाइल Masala Bhindi ढाबे से भी ज़्यादा अच्छी बना सकते हैं आप घर में, बहुत ज़्यादा सेफ़ और हाइजीनिक भी होगी और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये तैयार हो जाएगी Masala Bhindi दही वाली। तो ये देखिए, ये हमारा जो मसाला है वो अच्छे से भून गया है। और अब हम एक मिनट के लिए फ्लेम बंद करेंगे और इसके अंदर दही डालेंगे, क्योंकि अगर आप पकते में दही डालेंगे तो दही फट जाता है। तो एक मिनट के लिए आप फ्लेम बंद कर दें या आप लो भी कर सकते हैं बिल्कुल। और दही डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब हम इसका फ्लेम खोल देंगे। तो ये देखिए, हमने खोल दिया है और दही भी हमारा अच्छे से इसके अंदर भून गया है। तो सारे मसाले और दही हमारे अच्छे से भून गए हैं, आप देख सकते हैं कि इसका ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इसके अंदर एक छोटा कप पानी डाल देंगे। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना आपने, और इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे जो हमने भिंडी फ्राई की थी वो भिंडी इसके अंदर जाएगी। और हम इसे छः से सात मिनट के लिए और पकाएंगे, जिससे भिंडी अच्छे से हमारी गल जाएगी, अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी और मसालों का टेस्ट भी इसके अंदर अच्छे से जाएगा जब ये मसालों में पकेगी तो। तो ये देखिए, ये हमने फ्लेम मीडियम रखा है और अब हम इसे कवर कर देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। तो चलें हम चेक कर लेते हैं, हमारे पाँच मिनट हो गए हैं। चलें इसे हम देख लेते हैं कि भिंडी अच्छे से पकी है या नहीं। तो एक बार हम इसे तोड़ कर देखेंगे कि भिंडी हमारी अच्छे से गली है या नहीं। तो देखिए, ये भिंडी हमारी पक तो गई है अच्छे से, लेकिन हम इसको एक से दो मिनट के लिए थोड़ा दम पर रखेंगे तो ये और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो अब हम फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और इसके अंदर पहले हम ये देखिए गरम मसाला डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच। गरम मसाले का बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा इसके अंदर। और इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दें, बिल्कुल एक चौथाई कप पानी डाल दें दम पर रखने से पहले। तो ये देखिए, इसे हम कवर कर कर सिर्फ दो मिनट के लिए दम पर रखेंगे। तो ये देखिए, ये हमारी जो भिंडी है मसाले वाली वो अच्छे से दम हो गई है और इसका ऑयल भी सेपरेट हो गया है। अब हम इसका फ्लेम बंद कर देंगे और इसके ऊपर थोड़ी सी गार्निश करेंगे हरे धनिया से। तो हरा धनिया अगर हो आपके पास तो आप ज़रूर डालें इसके अंदर। चलें अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। ये सर्व करने के लिए तैयार है Masala Bhindi दही वाली।
तो आप हमारी इस recipe के साथ जाकर ये dahi wali Masala Bhindi ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे घर पर ढाबे से भी अच्छी ये dahi wali Masala Bhindi बना सकते हैं और घर में जो मौजूद इंग्रेडिएंट्स हैं आप उससे इसे अच्छे से बनाइए। तो ये देखिए, ये रेडी है दोस्तों आपके लिए dahi wali Masala Bhindi। आप हमारी इस recipe के साथ जाकर ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी है। अगर आपको ये recipe पसंद आई है तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले मिल सके। नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई मज़ेदार recipe के साथ। Thank you for watching.